तो हेलो मेरे भाइयों, कैसे हो तुम सभी? स्वागत है आप सबका मेरे और आपके अपने यूट्यूब चैनल डिसेंट EXPLAINER के अंदर। मेरे को पता है इस बार काफ़ी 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 ज़्यादा लेट हो गया यार। एक्चुअली अभी कॉलेज और क्लासेस वगैरह खुल चुके हैं तो उसके बाद टाइम जल्दी मिलता नहीं, और जब भी टाइम मिलता है तो यार बारिश हो जाती है यहाँ पे। लेटली इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है कि तुम सोच भी नहीं सकते भाई। मुंबई में पिछवाड़े तक पानी भर आता है भाई, लोगों की इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है, सारी बारिश यही कर रहे हैं। बट फिर भी सारी चीज़ों को असाइड करते हुए चलते हैं चैप्टर्स की ओर, क्योंकि तीन चैप्टर्स एक्सप्लेन करना है मेरे को। तुम टेंशन मतलब मैं ब्रीफ में ही एक्सप्लेन करूंगा, ऐसा मत सोचो कि मैं रश करूंगा, ठीक है। तो चैप्टर 259 के पहले ही पेज में हम देखते हैं कि जो हमारा मित्सुया होता है वो ताइजू को मना रहा होता है कि वो इस लड़ाई में आए, क्योंकि ये लड़ाई एक हार्ट ब्रेकिंग लड़ाई होने वाली होती है। और उसके बाद ताइजू अपनी डिमांड रखता है कि मेरे को क्या मिलेगा इस लड़ाई में आने के बाद। तो मित्सुया कहता है कि भाई कुछ नहीं मिलने वाला तेरे को, बट क्या तू उस चीज़ को देखना नहीं चाहता है TAKEYMITCHY और MIKEY की लड़ाई को? और ये चीज़ जो होती है वो ताइजू को मन ही मन सोचने पे मजबूर कर देती है कि हाँ यार, हानागाकी और MIKEY की लड़ाई ये हर बार देखने मिलने वाली चीज़ नहीं है, ये once in a life time मौका है। और ये सोचकर वो हाँ बोल देता है। और हम उसके बाद बैटल फील्ड में आ जाते हैं, जहाँ पे ताइजू हंसते हुए हानागाकी के पास आता है और कहता है, एक लड़ाई सानो मानजीरो और हानागाकी के बीच में, हाँ मैं second generation TOKYO Manji, six division captain Shiba Taiju, front row की टिकट्स लेता हूँ हानागाकी को MIKEY को पीटते हुए देखने के लिए। <laughs> और उसके बाद हम सबके रिएक्शंस देखते हैं, जहाँ पे मित्सुया कहता है तो तुम आखिरकार आ ही गए। और हकाई का रिएक्शन तो हमेशा की तरह प्राइसलेस भाई, वो अपने आनिकी को देखकर काफ़ी शौक होता है। और उसके बाद चिफुयू कहता है कि क्या तुम मेरे साथ मजाक करना चाहते हो? तो ताइजू सच में TAKEYMITCHY के अंदर काम कर रहा है? और उसके बाद कोको और इनोपी भी कहते हैं सच में ये ऐसा बंदा नहीं है जो किसी के अंदर काम करे। और उसके बाद हम फाइनली बेनकेई और वक्कासा का रिएक्शन देखते हैं, जहाँ पे बेनकेई कहता है यही है former tenth generation black dragons का कैप्टन शिबा ताइजू। और हम MIKEY को देखते हैं जिसके चेहरे पे एज ऑलवेज कोई रिएक्शन नहीं होता है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता है क्या चल रहा है। और एंड दी एंड हम हानवा को भी देखते हैं जो बिना मतलब के ही स्माइल कर रहा होता है, न जाने किसे देखकर, शायद ताइजू को ही देखकर। और उसके बाद हम सांजू को देखते हैं जो कि काफ़ी तकलीफ में होता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चोटें आ चुकी होती हैं उसे, और वो काफ़ी मतलब एकदम स्ट्रगल कर रहा होता है दोबारा खड़े होने के लिए। और उसके बाद हम TAKEYMITCHY को देखते हैं जो कहता है ताइजू का ना आप। और हम उसके बाद ताइजू को देखते हैं जो कि लिटरली पहाड़ लग रहा होता है TAKEYMITCHY के आगे। और ताइजू कहता है कैप्टन हम एक बार आमने सामने लड़ाई कर चुके हैं, इसी वजह से मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, कि तुम ही वो इंसान हो जो MIKEY को हरा सकते हो, समझे? तो चलो मुझे तुम्हारे लिए एक रास्ता बनाने दो जिससे तुम MIKEY तक पहुंच पाओ, फायर्ड अप हो जाओ। और TAKEYMITCHY भाई पूरी तरह से जोश में आ जाता है और कहता है ठीक है ताइजुकन चलो चले। और उसके बाद ताइजू भाई राक्षस की तरह सबको रास्ते से साफ करता जाता है और कहता है मेरे रास्ते से हट जाओ। और उसके बाद हक्काई कहता है मुझे यकीन नहीं हो रहा ताकाचान, बड़े भाई ऐसे इंसान नहीं है जो किसी के आगे झुके। और उसके बाद मित्सुया कहता है हाँ बट शायद वो अपना एहसान चुकाना चाहता है जो TAKEYMICHY ने उसके ऊपर किया है तुम लोगों को बचा के। और उसके बाद हम TAKEYMICHY को देखते हैं जो कि ताइजू को देखकर कहता है कमाल है ताइजुकन, आप तो एक बुलडोजर की तरह हो। और उसके बाद कोको कहता है सच में काफी समय बाद ताइजू को लड़ते हुए देख रहा हूँ, सच में काफी खौफनाक मंजर है ये। और उसके बाद इनोपी कहता है सच में शुक्र है कि ये दानव हमारी तरफ है। और उसके बाद हम दोबारा ताइजू को देखते हैं जो कि सबको पीटते पाटते आगे बढ़ रहा होता है और सारे बंदे थर थर कांप रहे होते हैं कि भाई ये कौन है, ये तो पूरी लड़ाई का रुख मोड़ रहा है, ये ये तो टेंथ जनरेशन ब्लैक ड्रैगन्स का कैप्टन है शिबा ताइजू। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि ताइजू के आगे कोई दो लोग आते हैं और उनमें से एक कहता है तुम सच में काफी तगड़े आदमी हो। और उसके बाद ताइजू कहता है हाँ। और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि वो और कोई नहीं वकासा बेनकेई होते हैं, जिसमें वकासा कहता है तुम ही वो हो ना जिसने ब्लैक ड्रैगन्स को दोबारा से जिंदा किया था। और उसके बाद बेनकेई कहता है बड़ा हम तुम्हें MIKEY तक पहुंचने की अनुमति नहीं दे सकते हैं, ज़्यादा हिंदी हो गया, ओके सॉरी। और उसके बाद ताइजू कहता है ओह ठीक है फर्स्ट जनरेशन है। और उसके बाद TAKEYMICHY कहता है ये काफ़ी बुरा हो रहा है, असली ब्लैक ड्रैगन्स आ चुके हैं, तो क्या वो नकली है साले, इधर ताइजू ही असली ब्लैक ड्रैगन है। और उसके बाद ताइजू कहता है यार कुछ रिटायर्ड बुढ़े मुझे हराएंगे, हाँ क्या तुम्हें सच में लगता है तुम मुझे हरा सकते हो, है भाई। और उसके बाद बेनकेई कहता है काफ़ी अच्छी स्पिरिट है तुम्हारी, बट ये स्पिरिट तुम्हें जीत की ओर नहीं ले जाएगी, फिक्र मत करो। और उसके बाद ताइजू कहता है तो आओ देख लेते हैं, चलो इसकी शुरुआत करते हैं लेजेंड्स। दोस्तों final demon versus legend start होने वाली है और काफ़ी खुशनसीबी वाली बात है कि हमें चैप्टर के लिए रुकना नहीं है भाई, इसके बाद भी एक चैप्टर पड़ा हुआ है, तो आओ आगे पढ़ते हैं। तो आगे हम देखते हैं कि बेनकेई एक बहुत ही जोरदार मुक्का ताइजू के मुंह पर उतार देता है और कहता है खा इसे। और उसके बाद हम देखते हैं कि वहीं वकासा फट से आ जाता है और उसके गर्दन पर एक खतरनाक लात मार देता है और कहता है तुम अपने आप को काफी खतरनाक समझते हो हाँ, और उसके बाद हम देखते हैं कि TAKEYMITCHY काफ़ी फिक्र कर रहा होता है ताइजू के लिए और कहता है कि वो लोग लेजेंडरी डुओ हैं, आफ्टर ऑल ताइजू काफ़ी मार खा रहा है, ये तो एक तरफा लड़ाई है, मुझे उसकी मदद करनी होगी। और उसके बाद ताइजू कहता है खबरदार हनागाकी, एक कदम भी आगे मत बढ़ाना, ये मुझ पर छोड़ दो, जाओ और जाकर MIKEY के हीरो बनो। हीरो भी लाइक मतलब जैसे वो किस्सा की TAKEYMITCHY को हीरो बोलता था, लाइक ऑल, मतलब वैसा रेफर कर रहा है, समझ रहे हो ताइजू। और उसके बाद TAKEYMITCHY कहता है बिल्कुल। और उसके बाद ताइजू कहता है फिक्र मत करो, मैं इन बास्टर्ड्स को तुम्हारे रास्ते में नहीं आने दूंगा। और उसके बाद वो ऐसा स्प्लिट करता है जैसे कूल एनिमे कैरेक्टर्स करते हैं ना, स्प्लिट करते हैं और उसके बाद धड़ाधड़ देना स्टार्ट करते हैं, वही वाला सीन। और उसके बाद हमारा इनुपी कहता है क्या तुम ये देख रहे हो कोको? और कोको कहता है हाँ, ताइजू हार रहा है। और उसके बाद इनुपी कहता है ताइजू संभल कर, ये, ये वही है जिन्हें हम भी नहीं हरा पाए। और उसके बाद दोस्तों कोको कहता है शिट, क्या, क्या ताइजू भी इन्हें नहीं हरा सकता है? और उसके बाद वकासा कहता है चलो इसे करते हैं बेनकेई। और उसके बाद बेनकेई कहता है हाँ। और वो दोनों एक अजीब सी स्टांस ले लेते हैं। और उसके बाद वहां पे संजू आती है और संजू कहती है नहीं, वो लोग, वो लोग डाउन हिल रश यूज करने वाले हैं। और उसके बाद कोको और इनुपी कहते हैं संजू तुम? और उसके बाद संजू कहती है मैंने उन्हें ये सिर्फ डोजो में करते हुए देखा है। वकासा अपने अपोनेंट को रोकता है और बेनकेई उसे जड़ से खत्म कर देता है। ये उनका बहुत ही खतरनाक डेडली कॉम्बो है। ये उन्होंने आज तक सिर्फ डोजो मैट्स पर ही किया है ताकि सामने वाले बंदे की जान न जाए। वकासा, बेनकेई, ये मत करो, तुम्हें इसे इतनी दूर ले जाने की जरूरत नहीं है। तुम लोग वैसे भी इस लड़ाई को जीत रहे हो, तुम लोग उसे जान से ही मार दोगे। और उसके बाद हम देखते हैं कि वकासा बेनकेई उसकी बिल्कुल नहीं सुनते हैं और वो दोनों इस चीज़ को करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और उसके बाद वो दोनों रश कर देते हैं ताइजू की ओर। बट भाई ताइजू बीइंग हेला बैडएस यार, शिट भाई, दोनों के सर पकड़ लेता है लौंडा और कहता है क्या कह रही थी तू, हाँ इतनी दूर जाने की जरूरत नहीं है <laughs> यार, तुम तो ये भी नहीं कर सकते हो। और उसके बाद वो कहता है <laughs> मेरे कैट और डॉग डुओ ने ही तुम्हें काफी थका दिया, हाँ? अब तुम लोग खत्म हो चुके हो, ये खत्म होता है लेजेंडरी डुओ। और भाई वो लिटरली दोनों के सर जमीन में क्लैश कर देता है गंदी तरह से। ओह ताइजू भाई, ताइजू यार लेजिट गूज़बम्प्स भाई, गूज़बम्प्स भाई, पिछवाड़े के भी बाल खड़े हो गए भाई, इतना तगड़ा था भाई ये। और उसके बाद ताइजू उन दोनों को पटक देता है और संजू कहती है क, क, कैसे, ये, ये तो क, कमाल है। और उसके बाद ताइजू कहता है अब हनागाकी ये हमारी बारी है।
और उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि MIKEY और TAKEYMICHY आमने सामने होते हैं और TAKEYMICHY काफ़ी बड़ा सेट करता है और कहता है, यह नीचे आओ मांजिरो। और उसके बाद फाइनली TAKEYMICHY और MIKEY की लड़ाई होने जा रही होती है, जिसमें MIKEY कहता है, हाँ, तो आखिरकार ये लड़ाई अपने मंजर तक पहुंच ही गई और आखिरकार हम आमने सामने आ ही गया। दोस्तों फाइनल ये लड़ाई की शुरुआत हो रही है मांजिरो वर्सेस TAKEYMICHY। और हमेशा की तरह हम काफ़ी लगी हैं, हमें रुकने की कोई ज़रूरत नहीं है। और तो चलो चलते हैं अगले चैप्टर की ओर। तो दोस्तों इस चैप्टर के पहले ही पेज में हम TAKEYMICHY और MIKEY को देखते हैं और उसके बाद में मित्सुया, हक्काई और ताइजू की अपीयरेंस भी दिखाई जाती है। और हक्काई कहता है आखिरकार। और उसके बाद MIKEY कहता है तुम वापस क्यों आए फ्यूचर से TAKEYMICHY। एंड उसके बाद दोस्तों TAKEYMICHY विदाउट एनी हेजिटेशन सारी बातें रिवील कर देता है। और उसके बाद TAKEYMICHY कहता है कि मैंने फ्यूचर वाले MIKEY से यह वादा किया है कि मैं उसे बचाऊंगा ज़रूर। असल में फ्यूचर वाले MIKEY ने मुझे मार दिया और उसके बाद वो अपनी ज़िंदगी से थक हार कर खुद भी अपनी मौत को अपनाने चला था। और उसके बाद ताइजू कहता है फ्यू-, फ्यूचर वाला MIKEY, आखिर ये पागल तो नहीं हो गया है, क्या बकबकाया जा रहा है? क्योंकि दोस्तों ताइजू को कुछ भी नहीं पता होता है फ्यूचर और वो टाइम लीपिंग के बारे में TAKEYMICHY के। और हम देखते हैं कि सांजू जैसे तैसे बेरली अपनी कटाना पकड़कर स्टैंड हो रहा होता है। और उसके बाद दोस्तों TAKEYMICHY कहता है बड़ा आखिरकार अंत में तुमने मेरे पास आकर मदद मांगी और वो सबसे पहली बार था जब मैंने तुम्हारी अंदर की आवाज़ सुनी। और उसके बाद हम दोनों ने हाथ मिलाया और वो ट्रिगर एक्टिवेट हो गया और मैं इसे ख़त्म करने के लिए पहली और आखिरी बार यहाँ पर आया हूँ। एंड देन हम देखते हैं कि दोस्तों कोई ताइजू की ओर कदम बढ़ा रहा होता है। ताइजू तुरंत ही उस इंसान को नोटिस कर लेता है, बट जैसे ही वो पीछे देखता है सांजू वहां तक पहुंच चुका होता है और वो कटाना उसके पीठ पर मार देता है और कहता है जैसे मैं तुम्हें ये कर नहीं दूंगा। और उसके बाद TAKEYMICHY कहता है ताइजुकन। और उसके बाद हम देखते हैं कि सांजू पूरी तरह से, मतलब बोलते हैं ना रस्सी जल गई पर बल नहीं गया भाई। वो कहता है हानागाकी TAKEYMICHY, तुम अपने आप को टाइम लीपर कहते हो हाँ? तो क्या तुम्हें समझ नहीं आता कि, कि उसकी डेस्टिनी कितनी ज्यादा जरूरी है? उसका, उसका फेट डिसाइड हो चुका है जब से वो पैदा हुआ था तब से, समझे? उसके पास इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है चलने के लिए, यही उसका एक आखिरी रास्ता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि सांजू के पीछे से हानमा भी आता है और कहता है अब तुम अकेले वो इंसान हो जो तोमान के लिए खड़े हो, आम, शायद अब तुम्हारा भी अंत होने वाला है। <laughs> और उसके बाद हम देखते हैं कि TAKEYMITCHY थोड़ा टेंस हो जाता है और तभी वहां पे चिफुयू भागते हुए आता है और कहता है वो अकेला नहीं है, समझे। और वो कूद कर अटैक करता है हानमा के ऊपर, बट भाई चिफुयू इतना ज्यादा कमजोर हो चुका होता है उस मोमेंट पे कि हानमा भाई बिना ट्राई किए उसको नॉकआउट कर देता है। वो नॉकआउट नहीं होता, मतलब फिर भी घूसा जड़ देता है मतलब हानमा उसे, जिससे चिफुयू काफी दूर जाकर गिरता है। और उसके बाद हानमा कहता है हे मात्सुनो, कैसे हो? मुझे लगा मैंने तुम्हें खत्म कर दिया, बट, um, काफी विल पावर है तुम्हारे में। और उसके बाद मित्सुया कहता है चिफुयू तुम्हें बुरी तरह से चोटें लगी हैं और तुम हार चुके हो। और उसके बाद चिफुयू कहता है TAKEYMITCHY, मैं, मैं तुम्हें कभी अकेले नहीं लड़ने दूंगा। मैं इतना ज्यादा शर्मिंदा हुआ था उस समय कि मैंने ड्रैकन की मौत का सारा जिम्मा तुम्हारे ऊपर डाल दिया। तुम अकेले इस लड़ाई को लड़ रहे थे। मैं कितना और ज्यादा बेकार हो सकता था। मुझे माफ कर दो TAKEYMITCHY। मैं सेकंड जनरेशन TOKYO मांझी गैंग का वाइस प्रेसिडेंट चिफुयू मात्सुनो, मैं अपनी जिंदगी को अपने कैप्टन के हाथों में सौंपता हूँ। फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी पीठ संभाल रहा हूँ पार्टनर। और उसके बाद दोस्तों TAKEYMITCHY दोबारा से पूरे कॉन्फिडेंस में आ जाता है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहता है तो ठीक है, चलो कर देते हैं। और उसके बाद दोस्तों चिफुयू के मुंह पे गुस्सा भी साफ साफ झलक रहा होता है, बट स्टिल यार चिफुयू ने जो काम किया भाई और जो बोला है आउटस्टैंडिंग यार। इसी वजह से वो वाइस प्रेसिडेंट बनना डिजर्व करता था TOKYO मांझी का। और अब डेफिनेटली भाई अब उसने एक कदम आगे बढ़ाया है तो बाकी सब भी पीछे तो लेंगे नहीं अपने कदम। अब ताइजू, और ताइजू भी गिरने नहीं वाला है भाई, ताइजू ताइजू है, वो दोबारा उठ जाएगा अभी। ये सब कटाना वटाना उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, दोबारा से उठेगा और दोबारा से लड़ेगा। और उसके बाद अपने हकाई मित्सुया भी आगे बढ़ेंगे, क्योंकि चिफुयू जब कर सकता है तो भाई वो लोग क्यों नहीं कर सकते, डेफिनेटली ना भाई, तुम, तुम भी कर सकते हो यार, सब अपने ऊपर भरोसा रखो। और यार ताइजू के आते ही देख रहे हो तुम लड़ाई कहाँ से कहाँ पहुंच गई। और फाइनली यार TAKEYMITCHY और MIKEY की लड़ाई होने वाली है अगले चैप्टर में, तो यार ये काफ़ी मतलब अजीब भी लग रहा है, अच्छा भी लग रहा है, क्योंकि इतनी बड़ी जर्नी का अब एंड होने वाला है यार, जो मतलब जर्नी हम लोग ने साथ में कवर की, काफ़ी अच्छा मोमेंट था, ऐसी कोई बात नहीं है। और वैसे भी काफ़ी टाइम बाकी है, मैं इतना ज़्यादा क्यों बोल रहा हूँ, बट जब एंड होगा इस चैप्टर का तो यार काफ़ी बुरा भी लगेगा मेरे को, मतलब जब इस सीरीज़ का एंड होगा तो, और काफ़ी अच्छा भी लगेगा। देखते हैं, काश इसको एक बहुत ही बढ़िया एंड मिले। प्लीज़ केन वाकुई सेंसेई, बस यही गुजारिश है यार अब तो कि एक अच्छा एंड मिल जाए TOKYO revengers को, जो मैं चाहता हूँ वो हो जाए। तो बस इतना ही बोलना था यार, और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए काफ़ी काफ़ी ज़्यादा शुक्रिया यार। अगर लिटरली तुमने पूरा वीडियो देखा यार यहाँ तक चैप्टर पढ़ने के बावजूद, तो वो मेरे लिए कितनी बड़ी बात है मैं बता नहीं सकता। अगर तुमने देखा है तो यार मैं क्या बोलूँ भाई, कुछ बोलने के लिए नहीं रह गया यार। बहुत बहुत thank you यार, मतलब कितना ग्रेटिट्यूड दिखाऊं उतना कम है यार, thank you.
और चैप्टर कल डाल दूंगा। चैप्टर आ चुका है, मैंने वॉइस ओवर भी कर रखी है, तो कल डाल दूंगा, ठीक है, डेफिनेटली। चलो फिर मिलते हैं अगले चैप्टर में, और और क्या, चलो बाय बाय।